आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी यूनिक रेसिपी जो इससे पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी और इतना बढ़िया और इतना ज़्यादा tasty nashta कि आप देख लेंगे ना तो खुद को इसको बनाने से रोक नहीं पाएंगे। इतना यम्मी नाश्ता कि बर्गर पेटीज खाना भूल जाएंगे जब आप ये नाश्ता बनाएंगे। ये नाश्ता जितना ज़्यादा क्रिस्पी बनता है ना, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। बच्चों से लेकर बड़ों तक कोई भी खुद को खाने से रोक नहीं पाएगा। तो देर किस बात की है, चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zaika apne kitchen ka। आप लोगों ने बहुत सारी रेसिपी देखी होगी, लेकिन ये रेसिपी सबसे अलग और सबसे नई है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है डेढ़ कप के करीब मैदा, जिसको हमने अच्छे से छान लिया है और उसको हमने यहाँ पर मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। और इसमें अब जाएगा एक छोटा चम्मच के करीब नमक। नमक को भी हम इसमें डाल देंगे और इसमें अब जाएगा चार टेबल स्पून के करीब ऑयल। आप चाहें तो इसकी जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल को भी हम इसमें डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब अजवाइन। अजवाइन को यहाँ पर हमने हाथों से अच्छे से क्रश करके डालना है, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो अजवाइन को भी हमने इसमें डाल दिया है और इसको यहाँ पर हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने जो ऑयल मोयन के लिए आटे में डाला है वो इतने अच्छे से मिक्स हो जाए कि जो आटा है उसकी मुट्ठी बनने लगे। तो यहाँ पर हमने आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो मुट्ठी है वो बनने लगी है। तो जो मोयन है वो बिल्कुल परफेक्ट है। और इसमें अब हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक हार्ड आटा तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आटे को हमने अच्छे से मसल मसल कर गूंद कर तैयार कर लेना है। जैसे हम घर में नॉर्मल आटा गूंथते हैं रोटी चपाती के लिए, उससे हमें थोड़ा हार्ड आटा गूंथ कर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे ही आटा सब इकट्ठा होने लगेगा वैसे ही हम इसको अच्छे से मसल कर गूंथ कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें आटे में मुक्की नहीं लगाना है, बस आटे को हमें अच्छे से मसलना है। जैसे कि हम पूड़ी का आटा गूंथते हैं ना, उसी तरह से हम आटे को मसल मसल कर गूंथ कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम हथेली की हेल्प से इस आटे को गूंथ कर तैयार करेंगे ताकि जो आटा है वो काफ़ी अच्छे से मसल कर गूंथ कर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर जो हमारा आटा है वो गूंथ कर तैयार हो चुका है। तो इसको यहाँ पर हम ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब सौंफ और इसमें अब जाएगा एक चम्मच के करीब साबित धनिया, जो बीज वाला धनिया होता है ना, यहाँ पर हमने वो लिया है। और साथ ही इसमें जाएगा आधा चम्मच के करीब जीरा। जीरे को हमने इसमें डाल दिया है और इसको हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे, यानी कि हमें हल्का सा दरदरा इसको पीस लेना है। तो लीजिए, हमने इसको हल्का सा ग्राइंड कर लिया है और जो हमारा पाउडर है वो इस तरीके से तैयार हो गया है। इसका हमने बिल्कुल दरदरा पाउडर बनाकर तैयार करा है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाया है। तो इसका मसाला हो चुका है बिल्कुल तैयार। तो इसकी स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं दो आलू। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के आलू लेकर उसको उबाल कर उसका छिलका उतार दिया है और उसको यहाँ पर हमने मैशर की हेल्प से मैश कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो आलू हैं उसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे। और यहाँ पर हमने आलूओं को मैश कर लेना है इस तरीके से।
आप चाहें तो पोटैटो मैशर की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं, बस आलूओं में गांठ नहीं पड़नी चाहिए। तो इस तरह से हमने आलूओं को मैश कर लिया है। तो आलूओं को अच्छे से हमने यहाँ पर मैश कर लिया है। जब तक हम चलते हैं गैस की तरफ, तो गैस पर हमने रख लिया है एक फ्राई पैन और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे जो हमने सौंफ, धनिया, जीरे का पाउडर बनाया था उसको हम इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इसको हल्का सा चलाएंगे। जब ये हल्का सा रोस्ट हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो हरी मिर्च और अदरक को चॉप करके भी डाल सकते हैं। इसको भी हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसको हम हल्का सा रोस्ट होने तक पकाएंगे। और साथ ही में इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब हरी मटर। इससे इसकी स्टफिंग का मज़ा दो गुना हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने हरी मटर को इसमें डाल दिया है और इसको भी यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर जब हमारी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसमें हम डालेंगे आलू। यहाँ पर जो हमने आलू मैश करके रखे थे उसको भी हम इसमें डाल देंगे और आलूओं को डालने के बाद हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें भी लो रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको दबाते हुए मिक्स करेंगे ताकि जो मसाले हैं वो आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाएँ और जो मटर है वो भी हल्की सी गल जाए। तो यहाँ पर जो आलू और मटर है वो काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो इसमें अब हम डालेंगे थोड़े मसाले। तो मसालों में सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब नमक। नमक आप अपने जायके के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और साथ ही में इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर। अगर आप मिर्च कम खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हमने डाला है एक चौथाई चम्मच के करीब मैजिक मसाला। और इसमें हम डालेंगे एक पिंच के करीब हल्दी पाउडर। और इसको यहाँ पर हम आलू और मटर के संग अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो आलू और मटर में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर हम इसको दबाते हुए हल्के से चलाएंगे। तो यहाँ पर हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर आलू और मटर मसालों को अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो इसकी स्टफिंग है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इसको भी यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए हमारी स्टफिंग है बनकर बिल्कुल तैयार। गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद। जब तक हम चलते हैं आटे की तरफ। तो आटे को रेस्ट करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल को हम इसमें डाल देंगे और आटे को हम हाथों की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो आटा है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो। तो जो आटा है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो चुका है। तो आटे को अब हम रख लेंगे काउंटर पर। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा सूखा आटा डाल देना है और आटे को हमने काउंटर पर रख लिया है। और यहाँ पर हम चाकू की हेल्प से इसको तीन पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन पार्ट में आटे को डिवाइड कर लिया है और दो पार्ट हम इसके उठा के रख देंगे और एक पार्ट की हम इसकी यहाँ पर लोई बना लेंगे। तो यहाँ पर हम आटे की लोई बनाकर तैयार कर लेंगे और इसको हम यहाँ पर काउंटर पर रख लेंगे। थोड़ा सा हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको यहाँ पर हम बेलन की हेल्प से बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो हम नॉर्मली घर में रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी रोटी बनाकर तैयार करेंगे। और रोटी को हमें बिल्कुल पतला बनाना है, यानी कि हम जो रोटी नॉर्मली घर में बनाते हैं उससे भी ज़्यादा पतली रोटी बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने एक बड़ी रोटी बनाकर तैयार कर ली है। तो इसी तरह से हम जो तीनों रोटी हैं वो बनाकर तैयार कर लेंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा ऑयल इसमें डाल दिया है और इसको यहाँ पर हम हाथों की हेल्प से अच्छे से चारों तरफ लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने पूरी रोटी में ऑयल को अच्छे से लगा लिया है और इसके ऊपर जो हमने दूसरी रोटी बनाकर तैयार करी है उसको भी हम इसके ऊपर रख लेंगे और इसको यहाँ पर हम चारों साइड से खींचते हुए इसको बराबर कर लेंगे। तो दूसरी रोटी को हमने इस पर अच्छे से फैला दिया है और इसके ऊपर भी हम डालेंगे ऑयल और ऑयल को इस पर भी हम अच्छे से फैला लेंगे। तो यहाँ पर हमें चारों तरफ से ऑयल को अच्छे से फैला देना है और ऑयल को फैलाने के बाद जो तीसरी रोटी हमने बनाकर तैयार करी है उसको भी हम इसके ऊपर रख लेंगे और इसको भी यहाँ पर हम अच्छे से कवर कर लेंगे। तो, तो यहाँ पर जो हमने तीसरी रोटी इसके ऊपर रखी थी उसको भी हमने अच्छे से कवर कर लिया है। तो यहाँ पर तीनों रोटियों को हमने इस पर रख लिया है और इसके ऊपर भी हम डालेंगे ऑयल और ऑयल को भी इसमें अच्छे से फैला लेंगे, यानी कि जो तीसरी रोटी है उसके ऊपर भी हमने ऑयल को अच्छे से फैला लिया है। तो इसको अब हम करेंगे एक साइड से रोल। तो यहाँ पर हम इसको हल्के हाथों से दबाते हुए रोल करेंगे। तो यहाँ पर जो तीनों रोटी है उनको हमें एक संग रोल करना है। तो यहाँ पर हम इसको हल्के हाथों से दबाते हुए अंदर को दबाएंगे और इसको रोल कर लेंगे। और, और ये जो नाश्ता है बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर हम हल्के हाथों से दबाते हुए इसको रोल करेंगे। तो यहाँ पर जो तीनों रोटियां हैं उसको हमने हल्के हाथों से अंदर से दबाते हुए रोल कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसको हल्के हाथों से अंदर से दबाते जाएंगे और इसका रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए हमारा रोल है बनकर बिल्कुल तैयार। तो यहाँ पर हम इसको हल्का सा फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको फोल्ड करके 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं और रोल को अब हम कर लेते हैं सीधा। ये काफ़ी अच्छे से रोल हो चुका है। तो यहाँ पर हमने इसको करना है सीधा और यहाँ पर हमें लेना है एक चाकू। तो यहाँ पर हम चाकू की हेल्प से इसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर जो रोल था उसको हमने छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर लिया है और इसका अब हम एक पार्ट उठाएंगे और हाथों से इसको हल्का सा प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर जो सारे पार्ट हैं उनको हम हाथों में उठाकर हल्का हल्का सा प्रेस करके इसको एक साइड में रखते जाएंगे। तो यहाँ पर हम एक बॉल्स को उठा के काउंटर पर रखेंगे और इसको बेलन की हेल्प से बेलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको पूड़ी की साइज में बेलकर तैयार करेंगे और इसको यहाँ पर हम साइडों से ज़्यादा बेलेंगे, सेंटर में नहीं बेलेंगे क्योंकि जो डिज़ाइन है वो सेंटर में है। तो यहाँ पर जो हमारी पूड़ी है वो बनकर हो चुकी है तैयार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल सेंटर में है। तो यहाँ पर जो हमने स्टफिंग बनाकर रखी थी उसको यहाँ पर हम एक चम्मच के करीब इसमें सेंटर में रख देंगे। तो जो स्टफिंग है वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। तो इसको यहाँ पर अब हम हाथ में उठाएंगे और इसका जो एक साइड है उसको हल्का सा हम प्रेस करेंगे ताकि जो साइड है वो अच्छे से चिपक जाए। और इसका जो खुला हुआ पार्ट है उसको हम सेंटर में से उठाएंगे और इस तरह से इसको हम हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। और इसको यहाँ पर हम तीनों साइड से अच्छे से चिपका लेंगे, यानी कि हाथों से हल्का सा हम प्रेस करेंगे और ये काफ़ी अच्छे से चिपक जाएगा। तो लीजिए हमारा बहुत ही बढ़िया समोसा बनकर हो चुका है तैयार। आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया इसकी डिज़ाइन बनकर तैयार हुई है।
तो इसी तरह से जो सारे समोसे हैं बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर बस हमें हल्का सा इसको बेलना है और बेलने के बाद जो पूड़ी है वो बनाकर तैयार कर लेनी है। और बस इसके सेंटर में हम रखेंगे एक चम्मच के करीब स्टफिंग और इसमें लगाएंगे चारों तरफ से पानी। तो यहाँ पर आप पानी भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से चारों तरफ से पानी लगा दिया है और इसको यहाँ पर हम एक साइड से अच्छे से चिपका लेंगे। तो यहाँ पर बस हमें हल्का सा इसको प्रेस करना है और इसका जो खुला हुआ साइड है उसको यहाँ पर हमें बीच सेंटर में से उठाना है और इसको यहाँ पर इस तरह से चिपका देना है। तो यहाँ पर हमने इसको हल्का सा प्रेस करके इस तरह से हमने इसको हाथों से चिपका दिया है। तो ये देखिए हमारी ये भी समोसा है बनकर तैयार और ये बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार होती है और इसको बनाना है बहुत ही आसान। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक बाउल में थोड़ा सा ऑयल और जो समोसा है उसकी हम एक साइड में हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। तो गैस पर हमने रख दी है एल्युमिनियम की कढ़ाई। आप चाहें तो इसकी जगह कोई भगोना भी ले सकते हैं और जो समोसा है वो हम इसमें चिपका देंगे। और सारे समोसों को हल्का सा तेल में डिप करेंगे और डिप करने के बाद जो समोसे हैं उनको हाथों से हल्का सा प्रेस करके इसके एक साइड में चिपका देंगे। तो सारे समोसे हमने बनाकर कर लिए हैं तैयार। तो इसी तरह से बस हम इसको हल्का सा एक साइड में लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ही ईजी रेसिपी है, आप इसको एक बार ज़रूर बनाइए और ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है। तो यहाँ पर बिना फ्राई किए हम समोसे बनाने जा रहे हैं। बस हल्का सा हम इसको चिपकाएंगे और ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाते हैं। बस हाथों से हमें हल्का सा प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद ये काफ़ी अच्छे से चिपक जाएंगे। तो यहाँ पर सारे समोसों को हम कढ़ाई के चारों साइड में अच्छे से चिपका देंगे और गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे। और यहाँ पर हमने लिया है एक अंडा और अंडे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो अंडे का मिक्सचर है उसको हम एक ब्रश की हेल्प से सारे समोसों पर एक एक करके लगा लेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह ऑयल या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अंडे से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है और ये काफ़ी अच्छे से बेक भी हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमने अंडे को अच्छे से समोसों पर लगा दिया है और बीच में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। यहाँ पर हमने जो नमक लिया है उसको हम पहले इस्तेमाल कर चुके हैं। तो इसको हम एक थाली से कवर कर देंगे और इसको हम 20 से 25 minute low to medium flame पर पकाएंगे। तो लीजिए हमारे जो समोसे हैं वो अच्छे से बेक हो चुके हैं और जो नमक है वो भी अच्छे से इसमें जल गया है। तो इसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़ा सा देसी घी। यहाँ पर हम जो समोसे हैं उसको हम हल्का हल्का सा देसी घी ऊपर लगा देंगे। इससे क्या होगा, इससे इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर मैंने समोसों को एक से दो बार बीच में खोल के देखा था और उलट पलट दिया था। आप चाहें तो इसको अच्छे से उलट पलट दें, वरना जो समोसे हैं वो जल भी सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसमें घी लगा दिया है और ये दोनों तरफ से अच्छे से बेक हो गए हैं। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से उलट पलट लेंगे ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से बेक हो जाएं। ये बहुत ही अच्छे से बेक हो जाते हैं और इनका जो टेस्ट है वो भी बहुत ही बढ़िया आता है। और बेक करते टाइम समोसों को आप एक से दो बार बीच में खोल के ज़रूर देखें, ये काफ़ी अच्छे से बेक हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो समोसे हैं सारे अच्छे से बेक हो गए हैं। तो इनको अब हम निकाल लेते हैं बाहर। तो यहाँ पर ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता बनकर हुए हैं ये तैयार। बहुत ही बढ़िया इसका जो टेस्ट है आता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमने इसको बिना फ्राई किए हुए समोसे बनाकर किए हैं तैयार। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो सारे समोसों को हमने कढ़ाई से निकाल लिया है बाहर और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे super crispy super tasty unique style के समोसे।
जब आप इस तरीके से समोसे बनाएंगे ना तो यकीन मानिए कोई भी यकीन नहीं कर पाएगा कि ये आपने घर पर बनाए हैं, वो भी बिना फ्राई किए, वो भी कम सामान से। जिस तरह से मैंने इसका मसाला बनाकर तैयार किया है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने घर पर बनाए हैं। खस्ता क्रिस्पी ऐसे समोसे जो खाए बस दीवाना हो जाए। आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से सिक चुके हैं। अगर आपने इसे एक बार मेरी स्टाइल से ये रेसिपी ट्राई कर ली ना तो आप इसे रोज़ बनाएंगे। सुबह का नाश्ता हो या शाम की चाय, आप इसे ब्रेकफास्ट में भी इंजॉय कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको एक समोसा तोड़कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है और आप देख सकते हैं इसकी यमी फीलिंग, टेक्सचर से ही पता चल रहा है ना कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। ज़रूर बनाइएगा। Super tasty, super healthy, super crispy एक मज़ेदार स्टफिंग के साथ हैं बिना फ्राई किए हुए हमारे समोसे, जो बहुत ही बढ़िया बनकर होते हैं तैयार। इसका टेक्सचर देखिए, वाओ कितना यूनिक और अट्रैक्टिव लग रहा है ना। जो भी देखे खुद को खाने से रोक नहीं पाए। ऐसे समोसों की रेसिपी है तो ज़रूर बनाइएगा। आप इसे पिज़्ज़ा सॉस या टोमेटो केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और रेड बटन पर क्लिक करके Zaika apne kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।